जय हिन दोस्तों दोस्तों आज हम सीखने वाले हैं एक बहुत ही वाइडली प्रिस्क्रिप्शन और विदाउट प्रिस्क्रिप्शन यह ड्रग आपको नहीं मिलती हैं तो आज हम इसी प्रिस्क्रिप्शन ड्रग से जिससे हम टेपेंटा डॉल के नाम से जानते हैं तो जी हा बट इसके अलावा जो टेपेंटा डॉल 50 मिलिग्राम की स्टेंथ वाली है वह बहुत ज्यादा पॉपलर है और जगर डॉक्टर करते हैं तो आपको हो सकता है तो टेपेंटा डॉल 50 mg वाली टेबलेट ही रिकमिनेंट करें वैसे टेपेंटा डॉल तो आपका दवा कामूल न टेबलेट और मोनो 50 mg टेबलेट है तो यह तीन चार ड्रक्स है जो बहुत ज्यादा प्रयोग में लिया जाता है बट हो सकता है यह आपके रिये में किसी और ब्रान्यम से आपको मिल जाए अब हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि यह जो टेपेंटा डॉल हो रहा हो तो उस कंडिशन को कंट्रोल करने के लिए डॉक्टर जो है टेपेंटा डॉल टेबलेट आपको रिकमिनेंट कर सकते हैं इसका प्रयोग आपको एक्यूट पेन के ट्रीटमेंट में भी किया जाता है मतलब जैसे यदि कोई व्यक्ति जिसको हैड़क हो रहा हो दा साथ मसल से स्टीफनेस का दर्द हो व्यक्ति के जॉइंट में दर्द हो चाहे हो और फिर बून फ्रैक्टर का पेड हो तो इन कंडिशन्स में यह टेपेंटाड डॉल टेबलेट व्यक्ति को रिकमिनेंट कर आता और व्यक्ति को पर इसका बहतरीन रिजल्ट आपको देखन करते हैं और इसके अलावा अगर हम बात करते हैं दोस्तों कि यह जो टेपेंटा डॉल टेवलेट है इसके क्या कुछ साइड एफेक्ट हो सकते हैं तो यह आपका पेंड डिलीविंग मेडिसिन्स है बट इसके अलावा इसके बहुत सारे सीवेर इफेक्ट्स भी आपको देख का राना और इसके अलावा स्लिपने जैसे समस्या हो सकती मतलब व्यक्ति को निल आ सकता है इसाइड इफेक्ट्स कौमन है खुद बखुद चले जाती है इसमें घवराने के बाद नहीं है बट इतना है कि अगर आपको सीवेर स्टेज में देखने को मिलता है तो आपने का तो उसे 50 मिलिग्राम के एक टेवलेट दिन में एक वार खाना खाने के बाद लेने के चला दी जाती है और इसके अलावा डॉक्टर आपको हो सके तो इस सो एस मतलब इमर्जेंसी टाइम में ही मतलब जब जरूवत है तब आपको लेने के सला दी जाएगे और इसे ज्या और सिर्फ प्रिस्किप्शन पर ही आपको मिलती है अब वीडियो के लास्ट में अगर हम इस से टेपेंटा डॉल टेवलेट के सेफटी डवाइस की बात करते हैं तो सेफटी डवाइस में तुम मैं यहीं बताऊंगा कि आप इसका प्रियोग के लिए खुद से ना करे या तो मिलता हूं अब आपसे अगले वीडियो में किसी अगले टोपिक के साथ